नमस्कार दोस्तों, Sumit Bhardwaj Classes में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं जो आप सभी का HTET का 2011 का पेपर हुआ था पीआरटी का, तो उसमें जो मैथ का पोर्शन आया था, तो मैथ के सवाल करने वाले हैं। कम से कम उसी प्रकार के क्वेश्चन के आपके रिपीट करता है। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आया कि भाई ये स्टेटमेंट आपको दिखाई दे रही होगी, इसको सोल्व कीजिए। तो डायरेक्ट हम लिख सकते हैं इसको 8.5 माइनस अंदर है 4.07, तो अंदर क्या बच जाएगा ये हमारा, इनको करेंगे तो 0.3 बच जाएगा, तो 0.3 ऑफ 1.6। अगर इस प्रकार से इसको हम सोल्व करेंगे तो 8.5 माइनस इसमें से जाने के बाद 4.4 बच जाएगा और इसकी मल्टीप्लाई 1.6 से करेंगे तो हमारा 6.032 आ जाएगा, तो 2.468 जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, 2.468, ए जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। 24.68 नहीं होगा भाई, 2.4, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम सोल्व कर सकते हैं। ये तो बेसिक क्वेश्चन था, आप वैसे भी सोल्व कर सकते हो। फिर आया कि भाई ये स्टेटमेंट दी हुई है, इसका मीडियन बताइए, मीडियन क्या होगा। ये चैप्टर मैंने करवाया भी है। सबसे पहले इसको क्या है, असेंडिंग ऑर्डर में लिखे, मतलब कि बढ़ते हुए क्रम में लिखे। पहला हमने लिखा 17, फिर लिखा हमने 18, फिर नंबर क्या है 24, फिर आया 25, फिर क्या है 35, और फिर क्या है 36, और फिर क्या है 46। फिर हमने देखना है ये टोटल नंबर हैं कितने, ओड हैं या इवन है। ये जिस बच्चे ने चैप्टर नहीं देखा है देख सकता है। 1 2 3 4 5 6 7, तो ये संख्या कौन सी है, ओड है। तो ओड में तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं है, जो बीच का नंबर बचेगा वही मीडियन हो जाएगा। तो देखिए ये गया, ये गया, ये गया, ये गया, ये गया, ये गया, बीच में ओनली एक ही नंबर बचेगा ओड में, तो 25 जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो सी जो हमारा भाई राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 93 देखते हैं। 93 दिया 1 minus tan square forty five degree और 1 plus tan square forty five degree. सबसे पहले आपको पता होना चाहिए टेन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, तो 1 होती है। तो फिर तो मैं कर ही सकता हूँ 1 माइनस टेन फोर्टी फाइव डिग्री की जगह मैं क्या है 1 की ही वैल्यू रख लूँगा, तो 1 प्लस 1 आ जाएगा। तो 0 अपॉन कुछ भी होता वह संख्या 0 हो जाएगी, जो कुछ भी आए नीचे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, 0 जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो डी इसका राइट आंसर रहेगा। इसी प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 94। इसमें आपको एच सी एफ बताना है। तो एच सी एफ तो आप कई प्रकार से निकाल सकते हैं, एक टुकड़े करके भी निकाल सकते हैं, एक भाग करके भी निकाल सकते हैं। जिस बच्चे ने भाग करके देखना है, सबसे छोटे वाले नंबर से भाग देना है, उससे दूसरे छोटे नंबर को मैंने दिया तीन सौ सत्तावन को मान लीजिए, ये कितने पे गया, एक पे गया, तो तीन सौ पंद्रह टू फोर बच गया। तो अब जो नंबर बच गया इसको डिवाइड कर लेंगे, तो ये कितने पे गया, एक पे गया, बयालीस, कितना बच गया, इक्कीस, तो इक्कीस ही हमारा शेष बच गया। तो राइट देखिए अब इक्कीस आ जाएगा, बयालीस अंदर आ जाएगा, इक्कीस दूनी बयालीस, इस प्रकार से भी कर सकते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इक्कीस जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। इसको हम एक प्रकार से और कर सकते हैं, अगर इसके देखिए तीन सौ पंद्रह के खंड करें या टुकड़े करें तो क्या हो सकता है, थ्री इंटू थ्री तीन तिया नौ इंटू फाइव इंटू सेवन, ठीक है भाई। इसी प्रकार फिर तीन सौ सत्तावन के कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, three into three into seven into seven, इसके ये हो जाएंगे। चार सौ इकतालीस के करेंगे तो इसके क्या हो जाएंगे, three into seven into seventeen जो है इसके हो जाएंगे। तो इस प्रकार से इन सभी में कॉमन क्या आ रहा है, three seven three seven three seven, तो तीन सत्ते क्या हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। तो इस प्रकार से भी इस सवाल को कर सकते हैं और सबका अलग अलग तरीका है भाई कि एच सी एफ किस प्रकार से निकालना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नाइन्टी फाइव। नाइन्टी फाइव उसने एक त्रिभुज दिया और उसमें एक्स की वैल्यू का पता करना है। तो आप सभी को पता है त्रिभुज की तीनों कोणों का योग क्या होता है, वन एटी डिग्री होता है। तो मैं लिख सकता हूँ एक्स प्लस पैंतीस डिग्री प्लस थर्टी डिग्री किसके बराबर है, वन एटी डिग्री को। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इस पर उस तरफ जाके किस प्रकार का हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, थर्टी फाइव प्लस थर्टी कितना हो जाएगा, सिक्सटी फाइव डिग्री हो जाएगा। तो वन वन फाइव डिग्री इसका राइट आंसर आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, एक सौ पंद्रह डिग्री जो है इसका राइट आंसर आ जाएगा भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उसने बोला एक ट्रेन पिछहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की यूनिफॉर्म गति से चल रही है, या बीस मिनट में कितनी दूरी तय कर लेगी। तो इसको हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं। देखिए पिछहत्तर की स्पीड से चल रही है तो एक मिनट एक घंटे में कितनी मिनट होती है, क्योंकि उसने मिनट में पूछा है, तो एक घंटे में सिक्सटी मिनट होती हैं, मतलब कि सिक्सटी मिनट में यह पिछहत्तर किलोमीटर चल रही है। और जो पूछा जाता है उसको हम मल्टीप्लाई में लिखते हैं। तो बीस मिनट का उसने पूछा है, जीरो से जीरो, दो तिया छः, तीन दूनी छः, तीन पंजे पंद्रह, तो कितना आ जाएगा, पच्चीस किलोमीटर की दूरी क्या है तय कर लेगी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से अगला क्वेश्चन देखते हैं हम नाइन्टी सेवन। उसने बोला कि एक स्टेटमेंट दी हुई है, इसमें जीरो के स्थान का मान क्या होगा, स्थान का मान पूछा है, तो जीरो की मल्टीप्लाई वही बात है, जीरो की मल्टीप्लाई जिससे भी करूँगा जीरो ही होगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, जीरो जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो ये तो आपको पता ही होगा स्थानीय मान वाला। फिर उसने बोला पहली बारह टर्म के ए पी माइनस सैंतीस माइनस तैंतीस माइनस उनतीस इसी प्रकार से चलते जाते हैं, तो इनके योग का पता लगाइए। उसने बोला इनके योग का पता लगाइए। तो इसमें आपको तीन चीज़ें पता होनी चाहिए। सबसे पहली बात तो देखिए जो लास्ट टर्म पहली बारह टर्म पूछी है तो ये क्या हो जाएगा, एन की संख्या बारह आ गई, ए क्या हो जाएगा, ए उसने माइनस थर्टी सेवन दिया है, और डी क्या हो जाएगा, डी होता है अगर हम इसको माइनस करेंगे तो हमारे पास डी की वैल्यू आ जाएगी, तो डी की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी भाई, फोर आ जाएगी। क्यों, इसमें से इसको लेस करेंगे तो क्या आ जाएगी हमारी, फोर आ जाएगी भाई। तो अब हमको सम का पता होना चाहिए, सम का योग, योग पता होना चाहिए, फॉर्मूला, उसका फॉर्मूला क्या होता है, देखिए इसका फॉर्मूला होता है N upon two, two A plus N minus one into D. ये आपने बचपन में फॉर्मूला पढ़ा होगा, बस इसमें पुट कर दो, आपका राइट आंसर आ जाएगा। एन की वैल्यू कितना है, ट्वेल्व अपॉन टू हो जाएगा, टू ए, ए की वैल्यू कितनी है, माइनस थर्टी सेवन है, प्लस एन बारह माइनस एक मैं डायरेक्ट लिख दूँ ग्यारह और माइनस डी कितना हमारा फोर। तो अब आप इसको सोल्व करोगे तो आपका राइट आंसर निकल के आ जाएगा माइनस वन एट्टी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा भाई। अब इसी प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला है आपने सरल करना है, तो इसको सरल कीजिए। ये स्टेटमेंट देखिए ध्यान से, आपको दिखाई दे रही होगी। इसमें क्या है, टू इंटू थ्री की फोर इंटू टू की फाइव। अब देखिए नाइन है, नाइन को क्या लिख सकता हूँ मैं, थ्री का स्केयर लिख सकता हूँ, फोर को क्या लिख सकता हूँ, टू का स्केयर लिख सकता हूँ। तो थ्री के फोर में से थ्री का टू गया तो यहाँ कितना बच गया, टू ही तो बच गया। टू के फाइव में से टू का टू गया तो यहाँ कितना बच गया भाई, थ्री बच गया। तो इस प्रकार से कितना आ जाएगा, टू इंटू थ्री का स्केयर कितना होता है नाइन, और टू का थ्री कितना होता है एट। तो ये हमारा जो है इसका राइट आंसर निकल आएगा। तो इसकी मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा भाई, आठ दूनी सोलह, सोलह निम्मे एक सौ चौवालीस। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ चौवालीस जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को हम क्या है सोल्व कर सकते हैं, या और दूसरे तरीके से भी सोल्व कर सकते हैं, जो आप चाहें उस प्रकार से इस सवाल को सोल्व कर सकते हैं। तो अगला है, सबसे छोटी संख्या का पता लगाइए जिसके द्वारा संख्या इक्यासी को पूर्ण घन प्राप्त करने के लिए विभाजित किया जा सके। घन की बात की है, क्यूब की बात की है, क्यूब का मतलब तीन के जोड़े होने चाहिए। इक्यासी के टुकड़े कर लीजिए, इक्यासी का मतलब तीन तिया नौ, नौ तिया सताईस, सताईस तिये इक्यासी। तो तीन का टुकड़े कर लिए तो शेष क्या बच गया, तीन बच गया। तो सबसे छोटी संख्या क्या है, तीन ही है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, थ्री जो इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो शेष बचेगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, थ्री जो इसका राइट आंसर हो जाएगा भाई। नेक्स्ट उसने आसान सा सवाल पूछा, उसने बोला कि बताइए ये नंबर दिया हुआ है रोमन पत्ती में, तो इसका राइट आंसर क्या होगा। तो आप सभी को पता होना चाहिए एल किसको बोलते हैं, एल किसको बोलते हैं पचास को, एक्स किसको बोलते हैं दस को, वी किसको बोलते हैं पाँच को। तो इन सभी को जोड़ लीजिए, पचास एक्स की जहाँ जहाँ है वहाँ दस लिख दीजिए, वी कितने को हो गया पाँच को, प्लस एक हो गया, तो इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा एट्टी सिक्स जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो सी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को हम सोल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट है, यदि पाँच वर्ष का साधारण ब्याज सतहत्तर पॉइंट पचास रुपये है तो उसी संख्या तथा दर पर चार वर्ष के साधारण ब्याज का पता लगाइए। देखिए एक तो इस सवाल को हम बेसिक से कर सकते हैं, एक इसको हम ट्रिक से कर सकते हैं। ट्रिक क्या है, उसने ओनली ब्याज की बात की है और कुछ तो उसने पूछा ही नहीं है, तो हम डायरेक्ट ही क्यों ना निकाल लें। देखिए उसने दिया सतहत्तर सौ पचास कितने साल का है, पाँच साल का, और निकालना कितने का है, चार साल का। इसको भी आप कट करोगे तो कितना आ जाएगा, पंद्रह पॉइंट पचास जो आ जाएगा। इसको हम चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, बैसठ रुपये आ जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सिक्सटी टू रुपये क्या है इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्योंकि ओनली इंटरेस्ट की बात की है उसने, पहले भी इंटरेस्ट बताया है, पूछा भी इंटरेस्ट है। अगर इसको अगर बेसिक से करना चाहे तो मैं उससे ही बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले हमारे पास फॉर्मूला होता है एस आई का, भाई principal into rate into time upon क्या होता है सौ। तो उसने बोला पाँच साल का साधारण ब्याज एस आई कितना हमारे पास तिहत्तर पॉइंट पचास, पी इंटू आर मेरे को पता नहीं, टाइम उसने दिया है पाँच साल, अपॉन में कितना हो जाएगा सौ। तो इसको कट करेंगे तो बीस आ जाएगा, तो पी इंटू आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, इस तरफ जाके सतहत्तर पॉइंट पचास से बीस की मल्टीप्लाई करूँगा कितना हो जाएगा, पंद्रह सौ पचास हो जाएगा। ये किसकी वैल्यू आई है हमारी, पी इंटू आर की वैल्यू आई है। तो उसने पूछा है चार वर्ष का, तो फॉर्मूला तो वही लगना ना, S I equal P into R, P into R की वैल्यू कितनी आई थी, पंद्रह सौ पचास आई थी, इंटू टाइम अब की बार चार साल का पूछा है उसने, तो अपॉन सौ हो जाएगा। तो पाँच दूनी दस, पाँच तीन पंद्रह और पाँच एकम पाँच, दो दूनी चार, इकतीस की दो से करूँगा तो सिक्सटी टू आ जाएगा। तो आप किसी भी प्रकार से कर सकते हो, क्योंकि पूछा ये है, बेसिक भी बता दिया मैंने, ट्रिक भी बता दी भाई। तो इस सवाल को हम इस प्रकार से भी कर सकते हैं। नेक्स्ट सम देखते हैं। अगला है कि त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर एवं ऊंचाई, मतलब कि रेडियस तो उसने दी 3.5 सेंटीमीटर और हाइट उसने दी 12 सेंटीमीटर, तो लंबवर्तीय शंकु का आयतन क्या होगा। तो कोन का वॉल्यूम का फॉर्मूला आपको सबसे पहले पता होना चाहिए। तो कोन के वॉल्यूम का formula one upon three pi R square H होता है। तो इसमें उठा के पुट कर देंगे, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर स्क्वेयर की थ्री पॉइंट फाइव का स्क्वेयर इंटू एच की वैल्यू उसने दे रखी है, तो इनको कट कर देंगे तो हमारा राइट आंसर निकल के आ जाएगा 154 जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी जो है 154 हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, पाइथागोरियन ट्रिपलेट पता करना है आपने, दो सदस्य दिए हुए हैं 16 और तिरसठ। तो ये तो सिंपल होता है, A square plus B square किसके बराबर होता है, सी स्क्वायर के बराबर होता है। तो 16 का स्क्वायर प्लस तिरसठ का स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा, 16 का स्क्वायर होता है हमारा दो सौ छप्पन, तिरसठ का स्क्वायर तीन तीन नौ जीरो छः छः छत्तीस, तो ये हो जाएगा उनतालीस सौ उनहत्तर। तो दो सौ छप्पन प्लस उनतालीस सौ उनहत्तर हो गया बयालीस सौ पच्चीस, बयालीस सौ पच्चीस किसका होता है, पैंसठ का स्क्वायर होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सिक्सटी फाइव जो है राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बाकी ये आपको याद भी मिल जाएँगे और भी इनके तरीके हैं, अलग-अलग प्रकार से आप इनको क्या है देख सकते हैं। अगला देखते हैं 105, एक वर्तीय गार्डन का डायमीटर 9.8 है, डायमीटर 9.8 है, रेडियस क्या हो जाएगा 9.8 अपॉन टू, दो चौके आठ, दो निम अठारह, तो 4.9 जो है इसका रेडियस हो जाएगा। एरिया बताना है, इसका क्षेत्रफल क्या होगा वर्तीय गार्डन का, तो पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर हो जाएगा तो पाई की वैल्यू बाईस बटे सात इंटू आर हम हमको पता ही चल गया four point nine into four point nine seven जाएगा, तो इसका राइट आंसर निकल के क्या आ जाएगा, पिछहत्तर पॉइंट छियालीस जो है राइट आंसर हो जाएगा। तो ए ही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा भाई। तो इस प्रकार से इस सवाल से को कर सकते हैं। नेक्स्ट है, एक समीकरण दी गई है two square minus five x plus three equal zero के मूल का पता करिए। सिंपल सी बात है, ये आपने बचपन में पढ़ा भी होगा। देखिए पहले और लास्ट वाले की मल्टीप्लाई करते हैं, कितना हो गया, तीन दूनी छः, तो सिक्स एक्स स्क्वायर आ गया। तो हमको गुणा करने पर छः आना चाहिए और अंदर क्या है माइनस फाइव आना चाहिए। तो किस प्रकार से हो सकता है, तो two square minus two x minus three x, देखिए इसको जोड़ेंगे माइनस माइनस प्लस तो कितना हो जाएगा फाइव हो जाएगा, और मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स हो जाएगा। तो यही हमको लेके आना था, और प्लस थ्री, तो यहाँ से कॉमन क्या हो जाएगा टू एक्स हो जाएगा, क्या बच जाएगा एक्स माइनस वन बच जाएगा। यहाँ से क्या आपका हो जाएगा, तो सिंपल सी बात है थ्री हो जाएगा, और थ्री किस चीज़ का होगा, माइनस का होगा, क्योंकि यहाँ माइनस है, ये भी ध्यान रखना है। तो अंदर क्या हो जाएगा आपका एक्स माइनस वन हो जाएगा, तो एक्स माइनस वन और एक हो गया हमारा टू एक्स माइनस थ्री, तो एक्स इक्वल वन और एक हो जाएगा x equal three upon two. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा बी, एक और तीन बटे दो जो हमारा राइट आंसर निकल के आ जाएगा भाई। तो इस प्रकार से इस सवाल को कर सकते हैं। नेक्स्ट हम करते हैं 107, केंद्र में एक चाप द्वारा लगाए गए, देखिए यहाँ केंद्र में एक चाप द्वारा लगाए गए कोण खाली स्थान है, वृत्त के शेष भाग पर किसी भी बिंदु पर इसके द्वारा लगाए गए कोण किस प्रकार का होगा। तो देखिए यह हो गया हमारा वर्त हो गया। इसमें केंद्र में चाप द्वारा लगाए गए ए बी और ये हो गया हमारा ओ, इस पर एक बीच में कोण लगाया जाता है तो बीच वाला कोण क्या होगा, इसको हम पी का नाम रख लेते हैं, ठीक है। तो उसने बोला एंगल ए ओ बी और बीच में चाप लगाया जाता है तो किसके बराबर हो जाएगा, दो गुना एंगल ए पी बी हो जाएगा। तो कितने गुना हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से भी इस सवाल को हम कर सकते थे। नेक्स्ट है चार हज़ार छियानवे का घनमूल क्या होगा, तो उसने ये पूछा है, एक नंबर दिया है इसका घनमूल, इसको टुकड़ों में तोड़ सकते हैं भाई, एक सिंपल सी बात है। चार हज़ार छियानवे इसको तोड़ लो, मेरे ख्याल से बताने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको तोड़ते जाओ आपका राइट आंसर हो जाएगा। कितने पे, टू इंटू दो पे ही टूटता चला जाएगा, ये टू पे ही टूटता चला जाएगा भाई, two into two into two, two into two into two तो हो गया है। तो इनके टुकड़े कर लो तो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो two into two into two into two root cube तो कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। और वैसे भी कर सकते हैं, और तरीके, इसका एक तरीका और होता है निकालने का, चार हज़ार छियानवे को लास्ट वाला नंबर किस किस के पीछे आता है, इसको इस तरीके से भी कर सकते हैं। तो जौन सा आपको अच्छा तरीका लगे वही कर सकते हो। अब लास्ट समय में तो ये बताया नहीं जाएगा क्योंकि सबसे पहले ये देखो सिक्स किसके पीछे आता है, ठीक है भाई। तो नेक्स्ट देखिए अगला सम क्या है, अगला सिंपल दिया, मल्टीप्लाई करनी है, पच्चीस चौका सौ, सौ की मल्टीप्लाई इससे करेंगे तो तिरासी अट्ठावन डबल जीरो आ जाएगा हमारा, तो सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। तो ये एक सिंपल था, बच्चा किस प्रकार से सोचता है बस वही था। अगला क्वेश्चन है, उसने डायमीटर दिया इक्कीस, रेडियस निकालेंगे तो इक्कीस बटे टू हो जाएगा। तो एक गोले का सतही क्षेत्रफल क्या होगा, वही है फॉर्मूला पता होना चाहिए आपको स्फीयर का, तो स्फीयर का फॉर्मूला पता होना चाहिए तो फोर पाई आर स्क्वायर होता है, तो फोर पाई आर स्क्वायर होता था इसमें रख देंगे बाईस बटे सात, आर की वैल्यू इक्कीस बटे दो, आर की वैल्यू इक्कीस बटे दो, तो इसको सोल्व करेंगे तो कितना राइट आंसर आ जाएगा, तेरह सौ छियासी सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो ए जो इसका राइट आंसर निकल के आ जाएगा भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रोबेबिलिटी का दिया इसने, बावन कार्डों के एक अच्छी तरह से फेरबदल किया जाता है और उससे एक कार्ड खींचा जाता है। लाल रंग के राजा को प्राप्त करने की संभावना क्या है। देखिए लाल रंग पत्तों में दो कलर के होते हैं, एक तो पान का होता है और एक और ईंट का होता है। तो दो पत्तों में होते हैं तो दो की संभावना होती है किस पे, बावन पे होती है। तो कितना हो जाएगा, दो एकम दो, ये कट ही नहीं हो रहा तो राइट आंसर क्या आ जाएगा, दो बटे जो है बावन हमारा जो है दो, दो दूनी चार और दो छिक बारह, एक बटे छब्बीस हो जाएगा, कट हो गया ना भाई। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक बटे छब्बीस जो है राइट आंसर हो जाएगा भाई।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो ये क्वेश्चन दिया इसने भाई, ए की वैल्यू दी, बी की वैल्यू दी, सी की वैल्यू दी, A A cube plus B cube plus C cube minus three A B C. ये बताने की ज़रूरत नहीं है, आप पुट कर सकते हैं, आपका राइट आंसर आ जाएगा। भाई ए की जगह टू रख दो, टू का क्यूब प्लस थ्री का क्यूब प्लस फोर का cube minus three into two into three into four, तो ये कितना हो जाएगा, ये नाइन्टी नाइन हो जाएगा और सेवेंटी टू हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, टू सेवन ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उसने दिया एक शहर की जनसंख्या पच्चीस हज़ार रुपये से चौबीस हज़ार पाँच सौ तक कम हो जाती है, तो कमी का प्रतिशत बताइए। तो कितने रुपये कम हो गई, पाँच सौ रुपये कम हो गई। किस पे हो गई, पच्चीस हज़ार पे हो गई। और इंटू में क्या आ जाएगा, सौ आ जाएगा। दो जीरो से जीरो गई, एक जीरो से जीरो गया, पच्चीस दूनी कितना हो जाएगा, पचास। तो कितने प्रतिशत आ गई, टू परसेंट आ गई। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं भाई, उसने बोला एक सौ पचास रुपये का दूध खरीदा गया था, उसे बीस प्रतिशत लाभ अर्जित करने के लिए किस मूल्य पर बेचना। देखिए एक सौ पचास का खरीदा गया कोई भी चीज़, तो उसने इस पर बीस प्रतिशत लाभ भी करना है, तो वह एक सौ पचास से और महंगा बेचेगा, तभी तो हमको फ़ायदा होगा। सबसे पहली बात तो दो ऑप्शन कट हो गए, क्योंकि एक सौ पचास से नीचे है, क्योंकि एक सौ पचास से और ज़्यादा बेचने पर क्या है, हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा कि तभी तो हमको बेनिफिट होगा, नहीं तो बेनिफिट थोड़ी होगा। अगर 150 से कम बेचेंगे तो हमको फ़ायदा थोड़ी हुआ, नुकसान हुआ। तो 150 पर 20 प्रतिशत लाभ करने के लिए 100 पे 20 प्रतिशत का लाभ किया, 120 हो जाएगा अपॉन में 100। तो जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, पंद्रह की गुना बारह से करेंगे तो कितना हो जाएगा, 180। तो वह अगर मैं 180 पर बेचूंगा तो मेरे को 20 प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, 180 जो है राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, एक्स माइनस वन द्वारा बहुपद और ये संख्या दी है, इसको विभाजित करने पर कितना शेष आता है। एक्स माइनस वन है तो एक्स इक्वल कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो एक्स की जगह एक रख दो भाई, तो एक्स की जगह एक रखने पर सेम वैल्यू आ जाएगी, तो three minus four minus three minus one, तो चार तीन सात एक आठ, तो थ्री माइनस आठ हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, माइनस के फाइव जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो ए जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा भाई। मैंने डायरेक्ट क्यों लिख दिया, क्योंकि x की वैल्यू कुछ भी एक रखेंगे तो कुछ भी हो तो एक ही रहेगा ना, क्यूब हो स्क्वायर हो कुछ भी हो तो एक ही रहेगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, माइनस फाइव जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला करते हैं, नेक्स्ट है सिंपल दिया, मल्टीप्लाई पूछा, 501 की गुना 502 से करो। बस पूछा ये कि इसलिए कौन किस प्रकार से कैलकुलेशन कर रहा है। कई बच्चे 500 इंटू पाँच सौ करेंगे, फिर क्या है 50 की मल्टीप्लाई टू से करेंगे, वन की मल्टीप्लाई 50 से करेंगे, तो इस प्रकार भी कर सकते हैं। कई बच्चे किस प्रकार से करते हैं तो मैटर वह करता है, तो इसकी मल्टीप्लाई पच्चीस पंद्रह जीरो दो इसका है राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं संख्या अठानवे से एक के वर्गमूल का एक संभव अंक क्या होगा। ये चैप्टर मैंने डाल भी रखा है तो डायरेक्ट है, जिसका जो लास्ट अंक है एक है उसके दो ही बन सकते हैं। मतलब अगर कोई भी संख्या अगर एक से ख़त्म होगी तो उस संख्या का वर्गमूल दो ही हो सकते हैं, या तो एक हो सकता है या नौ हो सकता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। जिस बच्चे ने ये भी चैप्टर देखना है तो ये भी मैंने क्या है डाल रखा, वो भी देख सकता है भाई। नेक्स्ट देखते हैं एक सौ अठारहवां क्वेश्चन। एक सौ अठारहवां क्वेश्चन दिया, बिंदु माइनस फाइव और सेवन है और माइनस वन और थ्री के जोड़ों के बीच का डिफरेंस बताना है। तो डिफरेंस का फॉर्मूला क्या होगा, रूट एक्स माइनस वन और एक्स टू का square plus y one minus y two का स्क्वायर। तो एक्स वन की वैल्यू क्या हमारे पास, एक्स वन की वैल्यू आप सभी को पता है माइनस फाइव है। एक्स टू की वैल्यू हमारे पास क्या है, माइनस वन है। तो माइनस माइनस कितना हो जाएगा, देखिए माइनस तो बीच में है ही और माइनस वन स्क्वायर तो प्लस हो जाएगा ना, तो बीच में फिर प्लस है और वाई वन की वैल्यू हमारे पास क्या है, सेवन है और वाई टू की वैल्यू क्या है हमारे पास थ्री है। तो इस प्रकार से इसको सोल्व करने से हमारा कितना आ गया, ये रूट बत्तीस आ गया। तो रूट बत्तीस को क्या लिख सकता हूँ, फोर रूट टू लिख सकता हूँ। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा इसका, फोर रूट टू आ जाएगा। सी जो इसका राइट आंसर आ जाएगा। बस आपको ये देखना था एक्स वन और एक्स टू किसको मानते हो। देखिए ये सबसे पहला क्या हो गया एक्स वन, ये क्या हो गया वाई वन, ये क्या हो गया एक्स टू और ये क्या हो गया वाई टू। बस ये देखना था। अगर आप इसको एक्स वन मान लोगे और इसको एक्स टू मान लोगे तो गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ये चीज़ें आपने माननी है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 119, कोण का पता लगाइए जो इसके संपूरक कोण के समान हो। संपूरक कोण के समान हो, मान लेता हूँ कि जो एंगल है वह एक्स है, मैंने मान लिया, ठीक है भाई। और पूरक कोण क्या होता है आप सभी को पता है, पूरक कोण होता है 180 डिग्री माइनस एक्स होता है। तो x is equal to संपूरक कोण बताना है तो 180 डिग्री माइनस एक्स, तो इस तरफ आगे क्या हो जाएगा टू एक्स हो जाएगा, तो 180 डिग्री हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा एक्स की वैल्यू 90 डिग्री हो जाएगी। तो राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया, दो बच्चों के साथ 1500 परिवारों को रैंडमली चुना जाता है, तो आंकड़े इस प्रकार से दिए गए हैं। जो नंबर ऑफ गर्ल्स हैं फैमिली में, दो हैं चार सौ पिछहत्तर, एक है आठ सौ चौदह और जीरो है दो सौ ग्यारह। तो एक लड़की के साथ रैंडमली से चुने गए परिवारों की संभावना कितनी हो सकती है? तो टोटल कितने हैं, आठ पंद्रह सौ हैं। तो एक लड़की का पूछा है कितनी है, आठ सौ चौदह, तो आठ सौ चौदह अपॉन पंद्रह सौ तो इसको हम कट कर देंगे, दो से कट हो जाएगा तो चार सौ सात बटे सात सौ पचास आ जाएगा। तो राइट आंसर ए ही जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा चार सौ सात बटे सात सौ पचास। तो इस प्रकार से हमने जो 2011 के पेपर के जो भी मैथ के क्वेश्चन बनते थे वो सोल्व करवा दिए हैं। इससे पता लग गया होगा किस प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं। तो थैंक यू स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।